एक किसान की फसल आपको पानी में जो डूबी हुई दिखाई दे रही है, ये धान की फसल है और किसान कितनी मेहनत से फसलों को उगाता है और उसके बाद थोड़ी सी अगर प्राकृतिक आपदा आती है, बरसात आता है, तो आप देखिए कि इन फसलों का हश्र क्या होता है। पूरा पानी से लबालब ये खेत है, चारों तरफ इधर साइड में आप देखेंगे तो पानी भरा हुआ है और ये पानी इतना ज़्यादा भरा है कि ये जो धान की फसल है इसके सूखने का टाइम है, मगर इन सूखने के समय में अगर पानी इतना भर गया है तो आप खुद समझ सकते हैं कि किसानों की फसल का क्या हश्र होगा। और ये फसल से किसान अपनी रोजी रोटी चलाता है, अपना कमाई चलाता है, चाहे वो बेच करके खा करके, मगर किसानों की समस्या शायद आम इंसान या उससे ऊपर का जो इंसान है, जो किसान नहीं है, वो समझ नहीं पाता। इसीलिए हमने किसानों की समस्या दिखाई। दूसरी तरफ हम आपको दिखाएंगे किसान का खेत और खेत के बगल में घर बने हुए हैं और घर के बीच में पानी लबालब भरा हुआ है। और ये पानी क्यों भरा हुआ है, समस्याएं क्यों हैं, ये तमाम सारे मुद्दों पर हम गांव वालों से बात करेंगे। मगर समस्या सिर्फ और सिर्फ इतनी है कि विकास के जो दावे किए जाते हैं वो जिन जगह होने चाहिए उन जगहों पर नहीं हो पाते। इन सड़कों पर विकास होना चाहिए था, यहाँ पर सड़क बनना चाहिए था, मगर यहाँ पर सड़क नहीं बनी है। सड़क तो उस जगह बनती है जहाँ पर आ, बहुत सारी जगहों को जो हमने अपने रिपोर्ट में दिखाया है कि जहाँ पर आवश्यकता इतनी ज़्यादा नहीं है। मगर ये गांव जो विकास की राह तक रहा है, आखिर कितने समय से तक रहा है, क्या लोग परेशान हैं, क्या लोग चाहते हैं, क्या किसान चाहते हैं, महिलाएं हैं, क्योंकि किसान तो भाई खेत में गया होगा, आप लोग महिलाएं हैं, आप लोग घर में होंगी, तो क्या चाहती हैं महिलाएं, क्या समझती हैं कि क्या लगता है?
चालीस साल से गुजर रहे हैं यहाँ कोई नेता कोई विधायक कोई उतना नहीं है देखा हमका पंचन के यहाँ।
ये कह रही हैं कोई आता ही नहीं है क्या?
हाँ हाँ कोई नहीं आवत है।
अच्छा, तो ये कितने लोग, ये कैसे पानी अंदर तक भर जाता है?
गलत है सही बात। हाँ पानी अंदर तक जाते है निकल रहे बच्चे पढ़े नहीं जाते हैं पानी आ जाते।
ये पानी, ये बताइए कि क्यों आ जाता है, इतना पानी भरा हुआ है, सूख क्यों नहीं रहा है?
नदी से नहीं आवत है।
आ जाता है, इसी में भरा रहता है, हमेशा भरा रहता है।
हाँ हाँ हमेशा हमेशा नहीं रहा जब बाढ़ हाँ बरसात आवत है हाँ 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 हाँ।
बरसात के समय में आ जाती है, बाढ़ आ जाती है, यहाँ पर कोई देखने नहीं आता।
कोई नहीं आवत है बहुत दाय कहा गवा।
हम्म, कहे आप लोग गए नेताओं के पास?
हाँ गे रहन।
अच्छा, तो उसके बाद क्या कहते हैं कि बना ना देंगे, कुछ कहते हैं कि नहीं कहते हैं?
कहीं है कहीं है हूँ समझा दे दे बस दे दे कुछ नहीं दे आवत।
तो चुनाव, ये बताइए, चुनाव जब आता है तो वोट डालने आप लोग जाती नहीं जाती?
वार्ड डारे जाइन नहीं कहन हम सबको जाते हाँ। देख ले।
वोट वोट गाड़ी कैसे जाती है? गाड़ी बैठा बैठा ले, ले तो क्या समझ के वोट देती हैं?
गाड़ी ले आओ गाड़ी नहा ले जाती है।
गाड़ी बैठा ले जाते हैं, क्या कहते हैं कि कहीं भी बटन दबा दो, क्या कहते हैं दादी?
हाँ। हाँ कहते हैं कि हमरे देह को न कही हमरे देह जी पर मन होता है पर दे दे।
तो आप लोग सोचती हैं जहां मन हो दबा दो अंगूठा, है?
और का।
तो ये, ये जहां मन हो वहां अंगूठा दबा दो, उसके बाद वही नेता लोग आकर के ऐसे ही आप विकास विकास नहीं करते, यही ना?
हाँ हाँ हम्म।
तो ये देखिए, अब ये बताइए जो पानी भर जाता है, पानी भरने से कितना लोग, बहुत सारा घर बना हुआ है, मकान बना हुआ है, दिक्कत।
इधर हुआ किनारे लगे अत्ता तफान फान टट्टी जाए सब।
अच्छा, आप देखिए शौचालय के लिए बता रही हैं, आप ये देखिए कि ये पूरा ये रास्ता किस तरह से लोग जाते होंगे।
हम्म।
आ, शौचालय यहाँ बना है नहीं बना है, इस पे तो हम बात करेंगे लोगों से, मगर घर कितने इसमें आ, पीड़ित होंगे। तमाम सारे किनारे घर बने हुए हैं और ये पानी बरसात के कारण भरा रहता है। सड़क मार्ग ये है और ये सड़क मार्ग की हालत ये है कि यहाँ पर खड़ंजा तक बिछा नहीं है। लोगों का क्या कहना है, इन तमाम सारे मुद्दों पर तो बात कर रहे हैं। और भी महिलाएं, आपका घर यही है, यही घर है आपका?
Yes sir.
अच्छा, तो ये आ, आपके घर में भी दिक्कत होती है, ये सब पानी वानी भरता है?
यस सर, जब पानी भर जाता है तो यहाँ पे बहुत सारी दिक्कतें आती, बहुत सारी समस्याएं आती, कहीं पर पानी पास होने की जगह ही नहीं है। और यहाँ जो ये सारे रोड हैं, यहाँ पे कोई कंप्लीट करने आता ही नहीं है सर। और जब कंप्लेंस करो तो कोई देखने भी नहीं आता सर। और जब यहाँ कंप्लेंस करने जाओ तो वो कहते हैं ठीक है हम लोग देख लेंगे, वो देखने कभी नहीं आते सर।
मतलब आप लोग जाते हैं, परेशान होते हैं, उसके बाद आप लोगों को आश्वासन दे दिया जाता है कि बन जाएगा, आते नहीं हैं लोग।
नहीं सर, यहाँ कोई नहीं देखने आता है। और यहाँ पे सारी भैंसें हैं, उनको भी बहुत सारी दिक्कतें होती, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती सब लोगों के यहाँ। लेकिन सर बहुत सारी दिक्कतें होती हैं।
अच्छा, जानवरों को भी इस वजह से दिक्कत होती है, हैं?
और सर ये सारा टीन वीन गिर गया है, लेकिन सर कोई देखने आज तक भी नहीं आया।
हाँ, इधर आओ छोटू।
और यहाँ के प्रधान भी कुछ नहीं देखते हैं।
टीन वीन गिर गया, को देखने नहीं आता, आप लोग कहते हैं, मगर ये आप देखिए टीन था, किसी तरह से इन्होंने लगाया था, पानी के कारण जो है टीन भी गिर गया है।
नहीं सर। हाँ।
जैसे तैसे मिट्टी का घर है और आगे मिट्टी से लेपा हुआ है, थोड़े बहुत ईंटें लगे हैं और मिट्टी जो है आ, अंदर लेपी गई है और सामने टीन इन्होंने लगाया हुआ था, बरसात के कारण ये गिर गया है। छोटू इधर आओ, छोटू से बात करेंगे। कहाँ यहीं रहते हो?
यहाँ यहीं रहते हैं अकड़रिया खुर्द में।
ये बताओ, अकड़िया खुर्द में रहते हो, हैं?
यस सर।
सड़क वड़क के लिए बताते हैं, कोई नेता तो नहीं आता, तुम लोग घूम रहे हो कब से?
कोई भी नहीं आता सर, कोनो भी नहीं।
हैं? इधर घूमने उमने नहीं आते हैं? चुनाव के समय यहाँ आते होंगे।
कोनो भी कोनो भी नहीं आओ, सबकी बातें डरवा देते हैं बस, कोनो नहीं आवत।
तुम इतने छोटे हो, सब चीज़ें देखते हो, समझते हो, हैं?
और क्या, हम सर देखते हैं।
समझ में आता है सब कि वोट खाली ऐसे ही डलवा दिया जाता है।
यस सर। ये ऐसे नहीं डरवाते, उनका अगर जब फायदा होता है तभी तो डलवाते हैं सर।
अच्छा, देखिए छोटा लड़का है, सोच बड़ी है, आने का भविष्य है और भविष्य ये सोच रहा है कि भाई पढ़ने लिखने के लिए क्या दिक्कत होती है तुम लोग को बता रहे थे,
पढ़ने लिखने नहीं पहुँच पावत। गरीब हम पढ़ाई नहीं पाते लड़कन के यहाँ यहाँ कहाँ चहला
चाला बहुत सर, सर जी भर जाते तो हमरे यहाँ भैंसी रहती देखे तो कत्ता चहला दो दल दर हियाँ इधर नाली नहीं बनती तो दर इधर नरदहा को हियाँ तेरे इधर ताल में है नहीं है पानी हम पंचे।
हमारे पंचन पानी नहीं निकास भैया इतना क्या हम पंच
इसमें नहाते हो तुम लोग?
नहीं पानी
हाँ,
नहीं डालते हैं भर भर के यहाँ पर।
भर भर के यहाँ नाई
अच्छा, इसमें डालते हो, भर जाता है पानी तो।
हाँ नाला नहीं बनाते हैं यहाँ पर।
देखे नहीं आओ कि इनका पंचम।
अच्छा, नाला वाला हम चाह रहे हो कि नाला वाला बन जाए, नाला वाला नहीं बनाते हैं।
हाँ नहीं बनाते हैं कुछ भी सर।
ये देश का भविष्य है और भविष्य ये सोच रहा है कि भाई आखिर विकास कहाँ है, कहाँ ये सड़क पर नाला होना चाहिए, ना नाला है, ना खड़ंजा है, ना यहाँ पर जो विकास के दावे किए जाते हैं, ना गरीब के घर में आवास के लिए कॉलोनी का लाभ है। तमाम सारी महिलाएं, तमाम सारे लोग पीड़ित हैं, मगर विकास आखिर है कहाँ? ये देश का भविष्य सोच रहा है, देश का भविष्य जानने की कोशिश कर रहा है। इसी तरह की रिपोर्ट आप तक पहुंचाते रहेंगे। बने रहिएगा हमारे साथ में अभिषेक सिंह, कैमरा पर्सन अनुराग के साथ JMD Khabar, BakshiKaTalab, लखनऊ।